Undertaken का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Undertaken का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे अंडरटेक किया गया हो या जो अंडरटेक किया जा चुका हो उसे हम Undertaken कह सकते हैं। इसके अलावा अंडरटेक का पास्ट पार्टिसिपल भी होता है Undertaken, और अंडरटेक का अर्थ होता है अपने ऊपर लेना, भार उठाना, चालू करना, उत्तरदायित्व लेना यानी कि किसी चीज़ की जिम्मेदारी लेना, वादा करना, लेना, प्रयत्न करना, वचन देना, प्रारंभ करना, हाथ में लेना, सहाय करना या उपक्रम करना। इसके अलावा एडजेक्टिव के रूप में Undertaken का मतलब हुआ कि वचन दिया हुआ, दायित्व लिया हुआ या चालू किया हुआ। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि अनुप्रयोगों के मूल्यांकन में अनुसंधान किया जा रहा है तो आप कहेंगे research is being undertaken into evaluation of applications. Research is being undertaken into evaluation of applications. या अगर आप ये कहना चाहें कि अध्ययन शिक्षा के क्षेत्र में काम करने वाले लोगों द्वारा किया गया था तो आप कहेंगे the studies were undertaken by people working in education. The studies were undertaken by people working in education.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।